जै माता दे आपके अपने यूट्यूब चैनल माजल पर स्टडी हब में स्वागत है दोस्तों आज हम सिंधु घाटी की सभिता के बारे में कुछ यहाँ पे प्रश्टों के उत्तर जालेंगे अगर आपको इसमें से पहले से ही पता है कोई क्रेशन का अंजर तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रू बताएं साथ ही बेल आइकन को भी प्रेश करें, अगर आप नए है वीडियो में, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेश करें, तो चलिए हम चलते हैं अपने टॉपिक पे, सिंधु घार्टी के सभेता, हडपा सभेता का मानिता प्राप्तकाल क्या तो इसका मानिता प्राप्तकाल पचीस सो इसापुर से सत्रसो पचास इसापुर है। सिंधु सभेता की समकालिन नहीं है। वो है ग्रिट की सभेता। सिंधु सभेता में गोडे के आशेस मिले है। सिंधु गाटी सभेता इसथर कालि बंगा तो वो कालि बंगा जो राज्यस्थान में है। हरपा काल की मुद्राओं का निर्मार कहां पे हुआ हे। तो हरपा काल की मुद्राओं का निर्मार सेल खड़ी से हुआ है, हरपा सभिता किस यूग की है, तो हरपा सभिता आपके काल से यूग की है, सिंधु सभिता के लोगों का मुख्य ब्यवसाय क्या था, तो वो है ब्यापार, हरपा सभिता के निवासी थे, कहा के निवासी थे, वो है शेहरी निवासी थी सिंदू सभेता के घर किस से बनाये जाते थे हडपा वासे किसके उत्पादन में सर्वप्रथम थे तो हडपा वासे आपके कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे हडपा सभेता का सर्वप्रथम खोज करता था तो हडपा सभिता का सरप्रथम खोच करता दयाराम शाहनी जी थे सिंधु सभिता का पतन नगर्द कौन सा था तो सिंधु सभिता का पतन आपका लोथल था पैमानों की खोच कहां हुई तो पैमानों की खोच लोथल में हुई हडपा कालीन समाज कहां का है तो हडपा कालिल जो सवाज है वो बिद्वान युद्धा प्यापारी वर्ष श्रमी हडपा सभिता की खोज किस वर्ष हुई तो हडपा सभिता की खोज 1921 स्वी में हुई हडपा के लोगों के सामाजिक पधाती उचित समतावादी कि थे सिंदु का नखली स्थान बाग कहां है तो नखली स्थान बाग जो है वो मुहन चूद्र है हडपा सभिता के संपूर छेतर का आकार आपका त्रिभुजा कार था आपको यह जानकारी कैसे लगी अगर आपको इसमें से कोई भी जानकारी आपको पहले से पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरू बताएं अगर आप वीडियो में नए हैं तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरू करें थैंक्स पर वाचिंग बाबा टेक केर और नियों शेयल